पुर्देश भर में कुरोना वाइरस के संक्रमन रोकने के लिए सरकार सभी तरह के प्रयास कर रही है विराज़ानी के रामगण शेतर में सौंबार को विधायक अमीन कागजी और कमिशनर आनल शिवास्तों ने मिलकर कुरोना प्रभावित शेतर का दोरा किया विधायक और कमिशनर ने कहा कि जनता डरे नहीं बलकि खुद आ गया का प्रशासन से जानकरी दे इससे सही समय पर पुरा इलाज मिले साथी ऐसा होने पर बीमारी का खत्रा नहीं होगा वहीं जो लोग कुरोना वाइरस के संक्रमित लोग के संपर्क पाये हैं उनसे अपील है कि वो अपने घरों में रहकर सरकार की गाइडलाइन की पालना करे विधाय कमीन कागजी ने अपने विधाय कोश से एक करोड की राशी इस महामारी के दोरान अपने शेतर में जरुत बंदों के लिए खर्च करने का फैसला लिया है इसमें जरुत बंदों को मास्क सेनिटाइजर वित्रित की जा रहे हैं मुए गरीब असाइड लोगों के लिए अलग से खाने की विवस्था विधाय कागजी के ओर से की गई है कागजी शेतर में सक्री हैं और पुलिस और जटा की बीच एक सेतू का काम कर रहे हैं इनकी तारीफ परदेश के मुख्या शोगेलोद भी कर चुके हैं देखिया आज अभी हम सब पुलिस अदिकारी और मेडिकल स्टाफ सारा रामगंज में हम आए हैं और मैं यहाँ यह अपील करने आया हूँ कि जिन लोगों के आज पॉजेटिव मिलें उनके रिष्टदार जो घरों में हैं उनसे मैं अपील करना चाहता हूँ कि जो लोग पुलिस का सहयोग नहीं कर रहे हैं अलाकि पिछले तीन चार दिनों में आप लोगों का बहुत सहयोग रहा लेकिन आज जो लोग पॉजेटिव आएं उनके रिष्टेदारों का कॉरिंटीन करना बहुत जरूरी है तो मैं आपसे अपील करता हूं कि जो लोग घरों से बाहर ना निकल रहें वो डरें नहीं मेडिकल स्टाफ का पॉलिस के लोगों का सहयोग करें और खुद से आके बताएं कि जो लोग पॉजेटिव मिलें उनके साथ उनकी रिष्टेदारी और वो बिलकुल निश्चिंद रहें सरकार उनका ध्यान रख लिए और पूरे तरीके से हम ध्यान रखके उनको किसी भी तर यहान नहीं होगी